Hello everyone, welcome to HVS studies. तो दोस्तों, जिस वीडियो को आप काफ़ी टाइम से इंतजार कर रहे थे, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, तो जितनी भी पर्सनैलिटीज रिलेटेड आपकी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड, उस वीडियो को आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है क्योंकि जो एग्जाम्स हैं उसमें काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं आपके म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड। ये जो वीडियो रहेगी ये दोनों लैंग्वेजेस में प्रोवाइड कराई गई है, इंग्लिश में भी और हिंदी में भी। अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आगे आने वाले जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स रहेंगे उसके लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, Pandit Shiv Kumar Sharma is related to which musical instrument. तो ये जो अभी आपका CHSL का एग्जाम हुआ है उसमें दो से तीन बार इस क्वेश्चन को रिपीट किया गया है कि पंडित शिव कुमार शर्मा कौन से म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड हैं। तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा संतूर। तो संतूर जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है उसके वादक रहेंगे, उसके प्लेयर रहेंगे आपके पंडित शिव कुमार शर्मा। काफी बार एग्जाम्स में क्यों पूछा गया है, क्योंकि अभी हाल ही में मई में ही इनकी डेथ हो गई है। पंडित शिव कुमार शर्मा जो है इनका निधन हो गया है। अगर पंडित शिव कुमार शर्मा की बात करी जाए तो इनको संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड दिया गया था हिंदुस्तान music में 1986 में। इनको पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया था 1991 में। इनको पद्म विभूषण भी मिल चुका है 2001 में। जो स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी होती है हमारे म्यूजिशियंस की, वो भी आपसे एग्जाम्स में पूछी जाती है, जैसे कि पंडित शिव कुमार शर्मा जो है ये कौन सी स्टेट या फिर यूनियन टेरिटरी से रिलेटेड रहेंगे। तो आपका आंसर हो जाएगा स्टेट, अगर यूनियन टेरिटरी पूछी जाए तो जम्मू कश्मीर से रहेंगे पंडित शिव कुमार शर्मा। ये जम्मू जो जगह रहेगी वहां से ये आते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Panna Lal Ghosh Alauddin Khan is related to which musical instrument. तो पन्ना लाल घोष और अलाउद्दीन खान ये दोनों कौन से म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा फ्लूट। तो फ्लूट जो होता है, बांसुरी जो होती है उससे रिलेटेड रहेंगे, उस, उसके वादक रहेंगे आपके पन्नालाल घोष और अलाउद्दीन खान। अब इन दोनों को हमने एक क्वेश्चन में क्यों लिया है, क्योंकि पन्नालाल घोष जो रहेंगे ये आपके स्टूडेंट हैं अलाउद्दीन खान के। अलाउद्दीन खान जो हैं एक काफ़ी ज़्यादा फेमस टीचर हैं आपके फ्लूट के। इनको टीचिंग के लिए जाना जाता है, जो फ्लूट होता है उसको बजाने का सिखाते हैं ये, तो इसके लिए ये काफ़ी ज़्यादा चर्चित रहते हैं। तो इनके स्टूडेंट हैं पन्नालाल घोष। तो दोनों का नाम आपको ध्यान रखना है, फ्लूट से रिलेटेड ये रहेंगे। Amjad Ali Khan is related to which musical instrument. तो अमजद अली खान जो हैं ये किस वादक यंत्र से संबंधित हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा सरोड। तो सरोड जो होता है एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है जिसके वादक रहेंगे, जिसको बजाते हैं, जिसको प्ले करते हैं Amjad Ali Khan.
Bismillah Khan is related to which musical instrument? तो ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं होगा जिसको म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड बिस्मिल्लाह खान जिन्होंने नाम नहीं सुना हो। काफी ज्यादा एक फेमस म्यूजिशियन है आपके इंडिया के। तो बिस्मिल्लाह खान कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, कौन सा वादक रहेगा, यंत्र रहेगा जिसको ये बजाते हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा शहनाई। तो शहनाई के काफी ज्यादा आपके चर्चित, आप ये कह सकते हैं कि इंडिया में जो टॉप के शहनाई के आपके म्यूजिशियंस हैं उसमें बिस्मिल्लाह खान को गिना जाता है। अगर बिस्मिल्लाह खान की बात करी जाए तो बिस्मिल्लाह खान को चारों जो हमारे हाईएस्ट सिविलियन ऑनर्स हैं, सबसे हाईएस्ट सिविलियन ऑनर होता है पद्म भारत रत्न, फिर आता है पद्म विभूषण, फिर पद्म भूषण और पद्मश्री। तो चारों जो हमारे सिविलियन ऑनर्स हैं उनसे सम्मानित किया जा चुका है बिस्मिल्लाह खान को। और ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है गिवन ऑप्शंस में से कौन से व्यक्ति रहेंगे, who among the following is the person won all the civilian honours, जिनके द्वारा सारे सिविलियन ऑनर्स को जीता गया है, तो वो आपके रहेंगे बिस्मिल्लाह खान। बिस्मिल्लाह खान को संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड दिया गया था 1956 में, इनको पद्मश्री मिल चुका है 1961 में, पद्म भूषण मिल चुका है 1968 में, पद्म विभूषण मिल चुका है 1980 में और भारत रत्न दिया गया था इनको 2001 में। अगर कहीं पे आपसे पूछा जाए कि बिस्मिल्लाह खान का ओरिजिनल नेम क्या है, तो इनका ओरिजिनल नेम रहेगा क्वामरुद्दीन खान। क्वामरुद्दीन खान जो है ये असली नेम है, रियल नेम है बिस्मिल्लाह खान का। Hari Prasad Chaurasia is related to which musical instrument? तो ये भी कितनी ही बार आपके सीएचएसएल के एग्जाम में पूछा गया था कि हरिप्रसाद चौरसिया जो हैं ये आपके कौन से म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स को बजाते हैं, कौन से म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड हैं। तो आपका आंसर हो जाएगा फ्लूट। तो फ्लूट जो एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है उससे ही रिलेटेड रहेंगे आपके हरिप्रसाद चौरसिया भी। अगर हरिप्रसाद चौरसिया की बात करी जाए तो इनको भी संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड मिल चुका है 1983 में, इनको पद्म भूषण मिल चुका है 1992 में, इनको पद्म विभूषण मिल चुका है 2000 में। अब ये कौन सी स्टेट या फिर यूनियन टेरिटरी से आते हैं, तो ये उत्तर प्रदेश से आपके रिलेटेड रहेंगे। Bhajan Sopori is related to which musical instrument? तो भजन सोपरी जो है ये आपके कौन से वादक यंत्र से संबंधित हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा संतूर। तो संतूर जो एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है उसको बजाते हैं, उसको प्ले करते हैं आपके भजन सोपरी। अब अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं स्टैटिक जीके की एक टॉपिक वाइज ई बुक हमारे द्वारा लॉन्च करी गई है, सिर्फ सिक्सटी नाइन रुपीज में प्रोवाइड कराई जा रही है हमारी टीम के द्वारा। बिल्कुल सेलेक्टेड क्वेश्चंस जिनसे काफी ज्यादा एग्जाम्स में क्वेश्चंस बनते हैं, ये चौदह से पंद्रह टॉपिक्स रहेंगे जिनसे आपको डायरेक्ट एग्जाम्स में क्वेश्चन मिलते हैं। इन्हीं टॉपिक्स को कवर कराया गया है इस ई बुक में। तो ये काफी इंपॉर्टेंट आपकी ई बुक रहेगी। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इसको बाय कर सकते हैं। अगर डाउनलोडिंग में कुछ इशू आता है तो ये हमारी जीमेल आईडी है, आप इस पे जाके हमारे को हमको मेल कर सकते हैं, इशू बता सकते हैं। फाइल आपको पेमेंट करने के बाद पेज पे ही रुकना है, वहीं पे फाइल मिलेगी, आपको डाउनलोड करनी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Zakir Hussain is related to which musical instrument? तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है। और पंडित शिव कुमार शर्मा जो हमारा पहला क्वेश्चन था, उनके काफी ज्यादा प्रिय मित्र थे आपके जाकिर हुसैन। और आपने एक फुनल जो है, जो, जो पंडित शिव कुमार शर्मा थे, जब उनको जलाया जा रहा था तो उस वक्त की आपने एक इमेज देखी होगी जो काफी ज्यादा प्रचलित रही है, जो कि जाकिर हुसैन उसमें प्रेजेंट है। तो जाकिर हुसैन आपके कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, कौन सा वादक यंत्र है जिससे संबंधित है? तो आपका आंसर हो जाएगा तबला। तो तबला बजाते हैं आपके जाकिर हुसैन, तबला जो है उसको प्ले करते हैं जाकिर हुसैन, काफी ज्यादा चर्चित रहते हैं। अगर जाकिर हुसैन की बात करी जाए तो जाकिर हुसैन को संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड मिला था 1990 में। इनको पद्मश्री दो बार मिल चुका है, 1988 में और 1998 में। पद्म भूषण मिला है इनको 2002 में। इनको कालिदास सम्मान मिल चुका है classical music के लिए 2006 में। ये कौन सी स्टेट के रहेंगे? तो ये स्टेट और यूनियन टेरिटरी महाराष्ट्र से रहते हैं। Pandit Ravishankar is related to which musical instrument? तो पंडित रविशंकर अपने आप में एक बहुत बड़ा नाम है, सिर्फ इंडिया में ही नहीं बल्कि जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं वहां पे भी काफी ज्यादा नाम है आपका पंडित रविशंकर का। और इनको जो इंटरनेशनल अवार्ड्स होते हैं उनसे भी काफी ज्यादा सम्मानित किया जा चुका है, इसलिए ये क्वेश्चन आपके एग्जाम्स के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो पंडित रवि कुमार, पंडित रविशंकर जो है ये आपका कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, कौन सा वादक यंत्र है जिसको ये बजाते हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा सितार। तो सितार जो एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है, जो एक वादक यंत्र होता है, इसके प्लेयर रहेंगे, इसके म्यूजिशियन रहेंगे आपके पंडित रविशंकर। पंडित रविशंकर की अगर बात करी जाए, क्योंकि इनको एक अलग ही लेवल के जो अवार्ड्स होते हैं वो मिल चुके हैं, तो अगर इनकी बात करी जाए तो पंडित रविशंकर को संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड मिला था 1962 में। इनको पद्म भूषण मिल चुका है 1967 में। इनको पद्म विभूषण मिल चुका है 1981 में। भारत रत्न जो कि हाईएस्ट इंडिया का सिविलियन ऑनर है वो इनको 1999 में मिल चुका है। अब आप अगला अवार्ड देख सकते हैं Grammy life time achievement award, इनको मिला था 2013 में। और ग्रैमी अवार्ड सिर्फ यही नहीं कि Grammy life time achievement award मिला इनको, इनको ग्रैमी अवार्ड 3 से 4 मिल चुके हैं अलग-अलग फील्ड में। तो ग्रैमी अवार्ड भी इनको 3 से 4 मिले हैं, अपने आप में बहुत बड़ी अचीवमेंट है। फिर टैगोर अवार्ड, इनको टैगोर अवार्ड मिला था 2012 में। फिर Ramon Magsaysay award, Ramon Magsaysay award भी इनको 2 फील्ड में मिल चुका है। इनको 1992 में रमन मग्सेसे अवार्ड से सम्मानित किया गया था। और, और भी काफी सारे अवार्ड्स हैं जो इनको मिल चुके हैं। अगर इनकी स्टेट या फिर यूनियन टेरिटरी आपसे पूछ ली जाए तो ये उत्तर प्रदेश आपके स्टेट से आते हैं पंडित रवि कुमार शंकर। अगर इनका ये पूछ लिया जाए, आपसे पूछा जा सकता है कि इनकी डेथ कहां पे हुई थी, तो कैलिफोर्निया यूएसए, कैलिफोर्निया अमेरिका में इनकी डेथ हुई थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
Krishna Ram Chaudhary is related to which musical instrument? तो कृष्ण राम चौधरी जो हैं ये कौन सा वादक यंत्र से संबंधित हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा शहनाई। शहनाई से संबंधित रहेंगे आपके Krishna Ram Chaudhary. Buddhadev Das Gupta is related to which musical instrument? तो बुद्धदेव दास गुप्ता जो हैं ये आपके म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से कौन से म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड रहेंगे? तो आपका आंसर हो जाएगा सरोड। तो सरोड जो एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है, जो एक वाद्यक यंत्र होता है, उससे रिलेटेड रहेंगे आपके Buddhadev Das Gupta. Allah Rakha is related to which musical instrument? तो अल्लाह राखा जो है ये कौन से म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से आपके रिलेटेड हैं? अब ये जो है अल्लाह राखा जो है ये, ये किससे रिलेटेड है? एक और हमारे, हमारे म्यूजिशियन रहेंगे जिनसे रिलेटेड है। पहले क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो अल्लाह राखा जो है ये किस वाद्य यंत्र को बजाते हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा तबला। तो तबला को बजाते हैं। अब तबला में कौन से आपके नाम आपको ध्यान आते हैं? तो जाकिर हुसैन। तो जाकिर हुसैन के पिता रहेंगे आपके अल्लाह राखा। अल्लाह राखा जो है ये फादर हैं जाकिर हुसैन के। अली अकबर खान और Amjad Ali Khan is related to which musical instrument? तो ये दो व्यक्ति रहेंगे अली अकबर खान और अमजद अली खान, ये दोनों आपके कौन सा वादक यंत्र है जिससे संबंधित हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा सरोड। तो सरोड जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है उससे रिलेटेड है आपके अली अकबर खान और Amjad Ali Khan. Buddha Aditya Mukherjee is related to which musical instrument? तो बुद्ध आदित्य जो मुखर्जी हैं आपके, ये कौन से म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से संबंधित हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा सितार। तो सितार से संबंधित रहेंगे आपके Buddha Aditya Mukherjee. Pandit Kishan Maharaj is related to which musical instrument? Pandit Kishan Maharaj का अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि ये कौन से वादक यंत्र को बजाते हैं तो आपका आंसर हो जाएगा तबला। तो तबला जो वादक यंत्र होता है उसको बजाते हैं आपके पंडित किशन महाराज। एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो इंपॉर्टेंट ना हो, किसी का भी नाम आपसे एग्जाम में बन सकता है। तो हर एक क्वेश्चन को बिल्कुल डिटेल से आप समझें और ध्यान रखें क्वेश्चंस को कि ये किस व्यक्ति, ये व्यक्ति किससे रिलेटेड है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Pandit Jnan Prakash Ghosh is related to which musical instrument? तो पंडित ज्ञान प्रकाश घोष जो है आपके, ये किससे संबंधित हैं, कौन से वादक यंत्र से संबंधित हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा तबला। तो ये भी आपके तबला जो बजाते हैं उसमें से ही रहेंगे Pandit Gyan Prakash Ghosh. Ali Ahmed Hussain is related to which musical instrument? Ali Ahmed Hussain जो है ये आपके कौन से म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट को बजाते हैं, कौन सा वादक यंत्र है जिससे संबंधित हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा शहनाई। तो शहनाई जो आपका वादक यंत्र है, शहनाई जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, उसके प्लेयर रहेंगे आपके Ali Ahmed Hussain.
Shaheed Parvez Khan is related to which musical instrument? तो शहीद परवेज खान किस वादक यंत्र से आपके संबंधित हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा सितार। तो सितार, शहीद सितारा, शहीद सितारा से आप याद रख सकते हैं, शहीद सितारा जो है, शहीद परवेज खान जो है ये आपके सितारा के म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट के प्लेयर रहेंगे। Pandit Ram Narayan is related to which musical instrument? तो पंडित राम नारायण आपके कौन से म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से संबंधित हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा सरांग, सारंगनी। सारंगी जो है ये आपका एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट रहेगा। तो नारायण जो भगवान हैं उनके रूप रहेंगे राम, जो कि सारंगनी बजाते हैं। इस तरीके से आप याद रख सकते हैं पंडित राम नारायण आपके सारंगी जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है उससे रिलेटेड आपके हो जाते हैं। शकूर खान और Sultan Khan is related to which musical instrument? तो शकूर खान और सुल्तान खान ये दोनों आपके कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, कौन सा वादक यंत्र है जिससे ये रिलेटेड है, संबंधित है? तो आपका आंसर हो जाएगा सारंगनी। सारंगी जो है ये आपका एक और म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है जिससे रिलेटेड है आपके शकूर खान और Sultan Khan. Sandeep Das is related to which musical instrument? तो संदीप दास भी आपके इंपॉर्टेंट रहते हैं, एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, ये आपके किस वादक यंत्र से संबंधित हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा तबला। तो तबला जो होता है उससे ही रिलेटेड है आपके संदीप दास भी। Anoushka Shankar is related to which musical instrument? तो ये पहली महिला रहेंगी अभी जो आपकी इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं। तो अनुष्का शंकर जो है ये आपके कौन सी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड है, कौन सा वादक यंत्र से ये संबंधित हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा सितार। तो सितार जो म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट है उससे आपकी रिलेटेड रहेंगी Anoushka Shankar. Who among the following is related to musical instrument veena? तो जो गिवन ऑप्शंस में है आपको निम्नलिखित में से कौन सा वादक यंत्र है जिससे वीणा, जो वीणा है उससे ये संबंधित हैं, तो कौन से व्यक्ति हैं इनमें से गिवन ऑप्शंस में से? तो वीणा अगर बात करी जाए तो वीणा से कौन संबंधित है, तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव. तो ये तीनों रहेंगे जो कि संबंधित है आपके वीणा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से। कौन कौन रहेंगे? तो जिया मोद्दीन दागर रहेंगे, अयागरी श्यामा सुंदरम रहेंगे, दोरे स्वामी अयंगर रहेंगे। तो ये आपके तीनों व्यक्ति आपके म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट जो वीणा है उससे संबंधित रहते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, Ramesh Mishra is related to which musical instrument? तो रमेश मिश्रा किस वादक यंत्र से आपके संबंधित हैं? तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा सारंगी। तो सारंगी जो एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है उससे ही रिलेटेड है आपके रमेश मिश्रा भी।
Who among the following is related to musical instrument violin? तो वॉयलिन जो होता है काफी ज्यादा फेमस रहता है और बाहर जो इंटरनेशनली काफी ज्यादा प्ले किया जाता है, माना जाता है वॉयलिन को। तो निम्नलिखित में से कौन संगीतकार रहेंगे जो कि वादक यंत्र रहता है वॉयलिन, उससे संबंधित हैं? तो गिवन ऑप्शंस में से आपका कौन सा आंसर हो जाएगा? ऑल ऑफ द अबव. तो ये छह आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे इंस्ट्रूमेंट जो बजाते हैं वॉयलिन। कौन कौन है? तो एम एस गोपाल कृष्ण रहेंगे, श्रीमती एम राजम रहेंगी, एन आर मुरलीधरन रहेंगे, एम चंद्रशेखरन रहेंगे, वी जी जोग रहेंगे और लालगुड़ी जयराम रहेंगे। तो ये छह व्यक्ति हैं जो कि संबंधित हैं आपके म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट वॉयलिन से, काफी ज्यादा चर्चित रहते हैं ये वॉयलिन से। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Pandit Vishwa Mohan Bhatt is related to which musical instrument? तो पंडित मोहन विश्व मोहन भट्ट जो हैं ये आपके कौन से इंस्ट्रूमेंट हैं, कौन सा वादक यंत्र है जिससे ये संबंधित हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा मोहन वीणा। तो मोहन वीणा जो एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है उससे रिलेटेड रहेंगे आपके पंडित विश्व मोहन भट्ट। अब यहाँ पे वीणा की बात हुई है तो दो टाइप के वीणा होते हैं, एक होता है रुद्र वीणा और एक होता है आपका मोहन वीणा। अब इनकी अगर बात करी जाए तो रुद्र वीणा के काफी फेमस आपके एक प्लेयर रहते हैं असद अली खान। असद अली खान जो है ये आपके वाद्य यंत्र को बजाते हैं रुद्र वीणा को। और दूसरा जो है, जो हमारा क्वेश्चन है पंडित विश्व मोहन भट्ट, ये इनके द्वारा ही इन्वेंट किया गया था मोहन वीणा को। तो मोहन वीणा को ये बजाते तो हैं ही, लेकिन साथ में जो इन्वेंटर हैं वो भी रहेंगे आपके Pandit Vishwa Mohan Bhatt. T H Vinayakram और E M Subramaniam are related to which musical instrument? तो टी एच विनयक्रम और ई एम सुब्रमण्यम ये दोनों आपके कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, वादक यंत्र है जिससे ये संबंधित हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा घटम। घटम जो होता है एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है जिससे आपके रिलेटेड है, जिसको प्ले करते हैं आपके टी एच विनय क्रम और आपके दूसरे रहेंगे E M Subramaniam. Who among the following is related to musical instrument mridangam? Mridangam जो होता है एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है, वाद्य यंत्र होता है मृदंगम, जिससे संबंधित इनमें से कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव. तो K V Prasad, S V Rajarao, Umalayappuram Sivaram, Umalayappuram Sivaram, ये तीन व्यक्ति रहेंगे, ये तीनों पर्सनैलिटीज रहेंगे, म्यूजिशियंस रहेंगे जो कि आपके मृदंगम जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है उससे रिलेटेड है, उसको प्ले करते हैं। U Srinivas is related to which musical instrument? तो यू श्रीनिवास जो है ये आपके किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा मंडोलिन। मंडोलिन जो है एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है जिसको बजाते हैं, जिसको प्ले करते हैं आपके U Srinivas. Totaram Sharma is related to which musical instrument? तो टोटाराम शर्मा जो है ये आपके संबंधित हैं किस वादक यंत्र से? तो हमारा आंसर हो जाएगा पखवाज। पखवाज जो है एक वादक यंत्र है, एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है जिसको बजाते हैं, जिसको प्ले करते हैं आपके Totaram Sharma.
Annapurna Devi is related to which musical instrument? तो अन्नपूर्णा देवी जो है आपकी, ये कौन से वादक यंत्र से संबंधित हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा सुरबहार। सुरबहार जो है एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है जिससे आपकी रिलेटेड रहेंगी Annapurna Devi. Brajbhushan Kabra is related to which musical instrument? Most most important question है, एग्जाम्स में आपको देखने को मिलेगा कि ब्रजभूषण कावरा जो है किस वादक यंत्र से आपके संबंधित हैं। तो आपका आंसर हो जाएगा गिटार। तो गिटार जो आपका म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है उससे रिलेटेड रहेंगे आपके ब्रजभूषण कावरा। ये आपको एग्जाम्स में जरूर देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे कुछ फेमस जो वोकलिस्ट हैं, जो वोकलिस्ट होते हैं कर्नाटका संगीत से जो है रिलेटेड आपके कर्नाटिक म्यूजिक से, उनकी बात कर लेते हैं, उनको देख लेते हैं। आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि ये जो है आपके ये किस चीज़ से रिलेटेड है, तो ये वोकलिस्ट हैं और कौन सी आपके म्यूजिक से रिलेटेड है, तो कर्नाटिक म्यूजिक से संबंधित ये रहेंगे। तो ऐसा एस राधाकृष्णन, श्रीनिवास अय्यर आपके वोकलिस्ट हैं कर्नाटिक म्यूजिक के। एम एस सुब्बुलक्ष्मी और रहेंगे एम बाला मुरली कृष्ण, डी के पतमल और अरियाकुदी रामानुज अय्यर, एस पिनाकपानी। तो ये आपके सब जो लोग हैं, ये सब जो म्यूजिशियंस हैं, ये आपके वोकलिस्ट हैं, संगीतकार हैं आपके कर्नाटिक म्यूजिक के। कर्नाटिक म्यूजिक जो होता है कर्नाटक म्यूजिक रहेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा। अब यहाँ पे जो वोकलिस्ट हैं उनकी बात करी जा रही है हिंदुस्तानी म्यूजिक से जो है, जो गायक आपके हिंदुस्तानी संगीत से रिलेटेड हैं उनकी यहाँ पे बात करी जा रही है। तो ये सब जो लोग रहेंगे, ये सब जो व्यक्ति हैं, ये सब जो म्यूजिशियंस हैं आपके, ये सब वोकलिस्ट हैं आपके हिंदुस्तानी म्यूजिक के। इनका नाम एक बार देख लेते हैं। तो कुमार गांधर्वा, मल्लिकार्जुन, भीमारप्पन मानसूर, भीमसेन जोशी, पंडित जसराज, गंगूबाई हंगल, किशोर अमोंकन, बड़े गुलाम अली खान, रहीम फहीमुद्दीन दागर, चन्नू लाल मिश्रा, रमाकांत गुंदेचे, उमाकांत गुंदेचा और रजन मिश्रा और साजन मिश्रा। ये सब आपके जो म्यूजिशियंस हैं ये सब रिलेटेड हैं, आपके वोकलिस्ट रहेंगे हिंदुस्तानी म्यूजिक के, ये सब वोकलिस्ट हैं। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। इसी तरीके की टॉपिक्स की वीडियोस हमारे इस चैनल पे प्रोवाइड कराई जाती हैं आपके, तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। इसके अलावा हमारी ई बुक्स हैं, काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट ई बुक्स हैं, एग्जाम बेस्ड ई बुक्स हैं, जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उनको बाय कर सकते हैं। एग्जाम्स में डायरेक्ट क्वेश्चन उनसे पूछे जाते हैं, तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन को जरूर चेक करें। धन्यवाद दोस्तों।